हेलो एबरिवन वेलकम बैक टो माई चैनल अनवी के टिपस और मैं हूं रेखा दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूं एक ऐसी डियाएवाई क्रीम शेयर करने वाली हूं जिससे आपके स्कीन होने वाली है एकदम जो कि आपकी किजन में बहुत ही आसानी से अवलेवल है और इसका जो टैक्शर है काफी अच्छा जेल फॉर्म में टैक्शर है इसका और इसके यूज है वह कैसे करना है आपको वह वीडियो में आगे बताऊंगी यह क्रीम का क्या फॉर्मूला है इसे हमने कैसे तयार किया क्या प्राइब कर लिए बेल इकन का बटन जरूर दबाएए तो चलिए हम ज्यादा बाते नहीं करेंगे और हम देखें आगे वीडियो में कि इस क्रीम को हमने कैसे बनाया है स्कीन वाइटनिंग क्रीम जापने देखना है वह आपने लियान से देखना है हमें सबसे पहले इसक्रीम को बनाने के लिए एक खाली बाउल और काफी क्लीन होना चाहिए बाउल हमारा इसमें हमेसा जो पहला हमारा इंग्रीडियेंट है वह हम लेंगे राइस फ्लॉर वन टीस्पून इसमें एट करना है रॉव मिल्क दो सी तीन चम्मच करना है आपको कर सका हो और हमारा पेस्ट time कम से कम इतना होना चाहिए पूर्णा हो कि एसकी कंसेंश्टनसी जिसें थोड़ा से स्टेर्न कर सकें आप हमिसे एक दूसरे बाॉल में स्ट्रें कर लेंगे आप यहाँ पर देख रहे है कि हमारे यह जो पेस्ट हमने रेडि किया था यह थोड़ा सा रनी फॉर्ण में है क्योंकि इसे हमें चानना होगा और इसमें कोई भी लंग्स वगिरा नजर नहीं आ रहे हैं तो इसे अब हमने पुरा स्टेइन कर लिया है अब इसके अंदर हम जो नेक्स इंग्रियेंट मिलाने वाले हैं वह है हमारा ग्रीसली और ग्रीस जगा आप कैपसूल वगेरा विटमीन के भी यूज कर सकते हैं यह भी हमें आफ़ी स्पून लेना है और इसे हमें काफ़ी अच्छी से मिक्स कर लेना है एक अच्छा सा स्मूज टेक्शर के साथ में अब इसमें हमारा जो लास्ट इंग्रिडियेंट है वह है ऐलो वेरा ज यहां पर हमारा बिल्कुल क्रीमी टेक्शर रेडी हो गया है हमारी क्रीम का और अब इसे हम एक अच्छे साफ कंटेनर में स्टोर करके रख लेंगे और इसे हम फ्रीज में स्टोर करके पंदरा दिन के लिए लगभग रख सकते हैं इस तरीके से आप फिल कर लीजिए कि किसी भी कंटेनर में और फिर आप इसे इस तरीके से डे नाइट जब भी आप लगाना चाहें इस तरीके से आप लगा सकते हैं आपके फेस पर भी लगा सकते हैं आपकी बॉडी पर भी लगा सकते हैं तो दोस्तों देखा आपने कितन न कोषर मैं है इसको बनाना इसको बचाह है और यह क्या रोग्त चुए है और यह शचाहि हमें गवहर को बनाना यह को सरह एमिन क्यातnine स्टॉूंग बने दो कर सकते हैँ बना यह कि यूज है पर आप मेरे साथ में इसका रिजर्ट शेयर केजिए कैसा लगा आपको रेमेडी एफेक्टिव है या नहीं मैं आपको उसकी गारंटी देती हूं कि हंड़ेट पर सेंट इफेक्टिव रेमेडी है और आपका स्कीन जो है वह लाइटन कर देगी यानि कि आपका जो स्कीन है त्री शेयर लाइटन हो जाएगा अगर आपके स्कीन पर किसी भी तरह का फेस पर काला पन आ गया है तो वह भी दूर हो जाएगा आपको इस तरीके से इसे डे नाइट दोनों में यूज करना नाने के बाद में भी आप इस क्रीम को लगा सकते हैं आप अपने हैंड्स में काफी एफेक्टिव रेमिडी है और काफी शाइनिंग आ जाएगी इसको लगाने से आपके फेस पर अभी विंटर स्कार्ट होने वाले हैं कुछ दिनों में गाईस और विंटर में हमें अपने स्कीन केर की बहुत जरूरत होती है अगर आपके स्कीन ड्राइनेस की तरफ ज कर दीजिए क्योंकि इसमें जो इंडियेंट हमने लिये हैं विटमिन ए ओईल ग्रीस्वीन यह सारे चीजे जो हैं आपके स्कीन को ड्राइन से बचाएगी और आपका स्कीन का जो टैक्ट्चर है वह स्मूथ रहेगा वाइटन रहेगा लाइटन रहेगा स्कीन टोन आपको मिलेगा स्क्रीम को यूज करने से और हलके हातों से आप 2-3 मिनिट इसको लगा के डे में नाइट में मसाज कीजिए दो टाइम लगाए और मेरे साथ में 15 दिन के बाद कमेंट वाक्स में शेयर कीजिए वीडियो कैसा लगा पसंद आया हो तो लाइक कीजिए कमेंट प्रेंड में शेयर कीजिए मेरे इंस्ट्राइब्रम अकाउड अन्वी के टिप्स में भी जाकर मुझे फॉलो करते रहें तो मिलती हूँ बहुत ही जल्दी एक प्यारी सी वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाबाए